Hello guys, welcome back to my channel Pummy Beauty World. तो कैसे हैं आप सब लोग? आशा करती हूँ आप सब ठीक होंगे। तो आज की जो हमारी वीडियो है वो बॉडी ब्लीच से रिलेटेड होने वाली है, यानी बॉडी पर ब्लीच कैसे करनी है, कितनी मात्रा में एक्टिवेटर डालना है, ये सब आपको डिटेल में बताया जाएगा। देखिए मेरी क्लाइंट की स्किन पर कितने सारे हेयर्स हैं जो कि ब्लैक कलर के हैं और इनकी कमर का जो स्किन टोन है वह भी अनइवन है। पर आजकल क्या है, गर्मियों का सीज़न स्टार्ट हो गया है और वैक्सिंग सबको सूट नहीं करती। अगर हम इनकी वैक्सिंग करते हैं तो इनको दाने होने के चांसेस हैं क्योंकि इनकी स्किन सेंसिटिव है और डिटेन करवाने से इनकी स्किन के हेयर ब्लॉन्ड नहीं होने थे, इसलिए हमने इनकी ब्लीच की है। ब्लीच हमने यूज़ की है सेलिना कंपनी की, आप किसी भी कंपनी की ब्लीच यूज़ कर सकते हैं। साथ में मिलता है एक्टिवेटर, रोज़ वाटर लिया है, क्लीजिंग मिल्क लिया है, वैदिक लाइन का मॉइस्चराइज़र यूज़ किया है, बाउल है, टिश्यू पेपर है और मिक्सिंग के लिए एक छोटी कटोरी है और उसमें एक ब्रश है। गाइस सबसे पहले आपने क्लाइंट की क्लीजिंग करनी है। फर्स्ट स्टेप आपका क्लीजिंग का रहेगा। मैंने सबसे पहले रोज़ वाटर स्प्रे किया है ताकि जब हम क्लीजिंग करें तो प्रॉपर तरीके से हैंड मूवमेंट हो जाए। क्लीजिंग करने से यह बेनिफिट होता है, हमारी स्किन में जितनी भी डस्ट, धूल, मिट्टी, पॉल्यूशन जो भी होता है वह अच्छे तरीके से रिमूव हो जाता है। स्किन के डेड सेल्स भी बहुत अच्छे तरीके से रिमूव हो जाते हैं। क्लीजिंग का स्टॉक आपने अच्छे तरीके से लेना है, साथ ही साथ पानी का यूज़ ज़रूर करना है क्योंकि क्लीजिंग का वर्क होता है हमारी स्किन में से डर्ट को रिमूव करना। तो ऐसे में अगर आप पानी का हाथ अच्छे से नहीं लगाएंगे तो आपकी स्किन की जितनी भी गंदगी है वह स्किन में से अच्छे तरीके से रिमूव नहीं हो पाएगी। तो इसलिए आपने पानी का यूज़ करते रहना है। हैंड मूवमेंट आपकी थोड़ी हार्ड रहेगी, फेस के बजाय बॉडी पर जो हाथ होता है थोड़े अच्छे तरीके से ही चलाएं। मैंने वैदिक लाइन का क्लीजिंग मिल्क यूज़ किया है, आप किसी भी ब्रांड का यूज़ कर सकते हैं। जिस तरीके से बैक पर क्लीजिंग की जा रही है उसी तरीके से आप हाथों पर, पैरों पर, फुल बॉडी पर क्लीजिंग कर सकते हैं। बॉडी के किसी भी एक्सटर्नल पार्ट पर क्लीजिंग की जा सकती है। टू टू थ्री मिनट तक आपने massage देनी है। अच्छी मात्रा में पानी लेकर अच्छे से massage करके बॉडी की गंदगी, धूल, मिट्टी को अच्छे तरीके से रिमूव करना है और स्किन में आपका काफ़ी अच्छा massage का स्ट्रोक होना चाहिए। जब हम कमर पर massage करते हैं तो आपकी massage प्रॉपर बहुत अच्छे तरीके से होनी चाहिए क्योंकि हमारी कमर पर हमारा हाथ नहीं जाता तो अच्छे तरीके से हम खुद से क्लीन नहीं कर पाते, कोई अदर करता है तभी हो पाती है। तो इसलिए आपने क्लीजिंग करते समय इस बात का ध्यान देना है कि कमर पे आपने massage बहुत अच्छे तरीके से देनी है। क्लीजिंग करने के बाद ब्लीच का यूज़ किया जाएगा। ब्लीच हमने ली है टू स्पून और उसमें एक्टिवेटर की मात्रा रहेगी फोर पिंच, यानी वन इज़ टू टू की रेशो रहेगी।
और गाइज़ अगर आप फेस पर कर रहे हैं और आपने टू स्पून ब्लीच ली है तो आपकी एक्टिवेटर की मात्रा टू पिंच ही रहेगी, यानी कि अगर बॉडी पर कर रहे हैं तो रेशो रहेगी वन इज़ टू टू, अगर फेस पर कर रहे हैं तो रेशो रहेगी वन इज़ टू वन. काफ़ी अच्छे तरीके से आपने मिक्सिंग करनी है। मिक्सिंग करते समय आपने इस बात का ध्यान देना है कि एक्टिवेटर के जो दाने हैं स्किन में बहुत ब्लीच में बहुत अच्छे तरीके से मिक्स हो जाने चाहिए। गाइस जब भी आप ब्लीच की एप्लीकेशन करते हैं तो आप इस बात का ध्यान दें कि आपने ब्लीच की कोटिंग बहुत अच्छे तरीके से करनी है। अगर आप प्रॉपर तरीके से ब्लीच की एप्लीकेशन करेंगे तो इससे क्या होगा, जो हेयर्स होते हैं काफ़ी अच्छे तरीके से गोल्डन हो जाएंगे। ब्लीच से हमारी स्किन पर काफ़ी अच्छा ग्लो आ जाता है। स्किन पर जो हेयर होते हैं वह गोल्डन कलर के हो जाते हैं, स्किन के कलर के साथ मिक्स कर होने लगते हैं, यानी कि अलग अलग नहीं दिखाई देते, जो कि काफ़ी अच्छे लगते हैं। ब्लीच से हमारी जो स्किन है काफ़ी फेयर भी लगती है। ब्लीच मंथ में आप एक बार ले सकते हैं। गाइस देखिए, हमने ब्लीच की जो एप्लीकेशन की है वर्टिकली की है, तो आपने ऐसे ही नहीं छोड़ देना, आपने इसे प्रॉपर तरीके से फिर हॉरिजॉन्टली घुमाना है ताकि एक भी हेयर्स गोल्डन हुए बिना ना रहे। अगर आप इसे ऐसे ही छोड़ देंगे तो प्रॉपर तरीके से हेयर्स अच्छे से कवर नहीं हो पाएंगे और आपको रिजल्ट नहीं आए मिलेगा, क्योंकि अगर आप इसे ऐसे ही छोड़ देंगे तो ऊपर ऊपर के जो हेयर्स हैं वह गोल्डन हो जाएंगे पर रूट्स गोल्डन नहीं हो पाएंगे। तो इस बात का ध्यान दें कि आपने प्रॉपर कोटिंग करनी है, जैसा कि आपको वीडियो में दिखाया गया है। आप फुल बॉडी पर भी इस तरीके से प्रॉपर कोटिंग करेंगे तो आपको रिज़ल्ट काफ़ी अच्छा मिलेगा। और ब्लीच का इस इस तरीके से अगर हम एप्लीकेशन करते हैं तो रिज़ल्ट काफ़ी लंबे टाइम तक रहता भी है, क्योंकि वह स्किन के जो रूट्स होते हैं, स्किन के जो हेयर्स होते हैं, वहाँ तक ब्लीच का इफ़ेक्ट चला जाता है। और गाइज इस तरीके से आप एप्लीकेशन करें। मैं अपने ही टिप्स एंड ट्रिक्स आपको बता रही हूँ, क्योंकि मैं फुल बॉडी पर जब भी ब्लीच करती हूँ इस तरीके से हॉरिजॉन्टली वर्टिकली ब्रश को प्रॉपर चलाती हूँ, जितने भी हेयर्स होते हैं प्रॉपर गोल्डन हो जाते हैं, बिल्कुल भी हेयर्स छूटते नहीं हैं और जल्दी ही इसका रिज़ल्ट मिलता है और लंबे टाइम तक इसका रिज़ल्ट बना रहता है। ट्वेंटी मिनट्स का वेट करते हैं ब्लीच लगाने के बाद, पर आपने टेन मिनट्स बाद ब्लीच को अच्छे से घुमा देना है। अगर कहीं पर ब्लीच की एप्लीकेशन छूट गई हो तो वहाँ पर भी ब्लीच का बहुत अच्छे तरीके से रिज़ल्ट मिलता है। टेन मिनट्स बाद हमने घुमा दिया था, अब हो चुके हैं बीस मिनट। अब हम चेक कर रहे हैं। आपने हमेशा पहले चेक करना है तभी ब्लीच को रिमूव करना है। इनके जो हेयर्स हैं देखिए प्रॉपर तरीके से गोल्डन हो चुके हैं, एक भी हेयर्स नहीं दिखाई दे रहा, तो इसका मतलब है कि हेयर्स का जो कलर है प्रॉपर ब्लॉन्ड हो चुका है। बहुत अच्छा रिजल्ट आया है इनकी स्किन पर। और गाइस जब आप चेक कर लेते हैं तो डायरेक्ट टिश्यू पेपर से ब्लीच को ना उतारें, पहले जितनी ब्लीच है उसे आप किसी नाइफ से अच्छे तरीके से रिमूव कर दें। अगर आप टॉवल से या टिश्यू पेपर से ब्लीच को ऐसे उतारते हैं तो वह काफ़ी अनहाइजीन लगता है और काफ़ी लंबा टाइम भी लग जाता है ब्लीच उतारने में।
इस तरीके से आप ब्लीच को उतारें जैसा कि आपको वीडियो में दिखाया गया है। मैं भी इसी तरीके से फुल बॉडी की ब्लीच उतारती हूँ, इससे ईजिली ब्लीच उतर जाती है और बाद में ब्लीच उतारने में ज़्यादा लंबा टाइम भी नहीं लगता। प्रॉपर तरीके से ब्लीच उतार दी गई है। उसके बाद हम वेट टिश्यू पेपर का यूज़ करेंगे और अच्छे से स्किन को क्लीन करेंगे। ब्लीच का प्रोसीजर ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है। अब इसके बाद हम यूज़ करने जा रहे हैं मॉइस्चराइज़र का, क्योंकि आपने स्किन को एज इट इज़ ऐसे नहीं छोड़ना, क्योंकि अगर आप स्किन को ऐसे ही छोड़ देंगे तो स्किन में ड्राइनेस बन जाएगी और स्किन में ग्लो प्रॉपर तरीके से नहीं आ पाएगा। तो ऐसे में आपने ब्लीच के बाद या तो कोल्ड क्रीम की बहुत अच्छे तरीके से massage देनी है, या फिर किसी मॉइस्चराइज़र का यूज़ कर सकते हैं, या फिर आप बॉडी लोशन का भी यूज़ कर सकते हैं। और गाइज़ अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम विज़िट कर रहे हैं तो मेरे चैनल पर मोस्टली वीडियो आर्मपिट वैक्सिंग से रिलेटेड, आर्मपिट शेविंग से रिलेटेड अपलोड है और मैंने काफ़ी सारी वीडियो अदर वैक्सिंग से रिलेटेड भी अपलोड कर रखी हैं, जैसे full hand waxing, full leg waxing, tummy की वैक्सिंग, फेस की वैक्सिंग, ब्लीच और फेशियल से रिलेटेड भी काफ़ी सारी वीडियोस मेरे चैनल पर अवेलेबल हैं। अगर आपने अभी तक चैनल पर विजिट नहीं किया तो प्लीज़ एक बार चैनल पर ज़रूर विजिट करें, काफ़ी यूज़फुल होने वाली हैं मैं वीडियो आपके लिए। और गाइज़ अगर आपको मेरी वीडियो यूज़फुल लगे, इंटरेस्टिंग लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। तो गाइज़ देखिए कितनी शाइन करने लगी है मेरे क्लाइंट की skin. Thanks for watching my dear friends, thank you so much.